भारत ने किया धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिकी रिपोर्ट को खारिज। तो इसके बारे में केवल इतना कहना चाहूंगा कि इसे आप मतलब परसेंटेज वाइज अगर वैल्यू देना तो 5 स्टार अगर क्वेश्चन हो तो 5 स्टार में से इसे 1 स्टार रेटिंग देना, इस क्वेश्चन की कोई वैल्यू नहीं है। इसलिए आप इसको केवल इसलिए सुनना कि दुनियादारी में क्या मस्ती मजाक या मसाला चल रहा है, है ना। मैं आपको फिर से बता दूं, देखिए हमारा जो ये real news and analysis session है ना, इसको बनाने में बहुत जी जान लगती है। मतलब 5 मुद्दे होते आपके लिए, 5 ही सवाल हैं, लेकिन हमारी और मेरी खुद की पर्सनल, मैं आपको यकीनन बताऊं, सुबह 6 बजे से लेकर अब तक, बीच में 45 मिनट हटा दो आप, ये स्पॉन्टेनियसली पढ़ने में गुजरता है कि यार ये चीज है क्या। इससे पहले एक दिन पहले ये डिसाइड करने में लगता है कि क्या क्या सवाल कल लेने हैं, है ना। फिर टीम उसके अकॉर्डिंग स्लाइड्स बनाती है। मेहनत का काम है, नंबर्स पर गौर मत किया करिए, ये काम बहुत इंपॉर्टेंट और आपको ध्यान में रखकर किया गया है। लेकिन रोजाना इसमें इंपॉर्टेंट चीजें मिलेंगी जरूरी नहीं है, मैं खुद मानता हूं 365 दिन में मेरे प्यारे साथियों 365 दिन ही इंपॉर्टेंट खबरें हो जाएंगी तो फिर जीवन तो हमारा ही खराब हो जाएगा ना। 100-150 दिन ही ऐसी चीजें होती हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट होती हैं। बाकी आपको अपडेट रहने के लिए, अवेयर रहने के लिए, रोजाना के साथ कनेक्ट रहने के लिए जरूरी होती हैं, है ना। चलिए आइए, तो साथियों मैंने आपसे क्या कहा, धार्मिक स्वतंत्रता पर अमेरिकी रिपोर्ट को खारिज किया है इंडिया ने। ये एज यूजुअल प्रैक्टिस हो गई है हमारे साथ में अमेरिका की। अमेरिका वाले धार्मिक स्वतंत्रता पर हमारे लिए कुछ कहते हैं और हम उठा करके उन्हें वो दे देते हैं कि साहब ये आप गलत कह रहे हो। जैसे Ministry of External Affair reject US State Department report citing deteriorating religious freedom in India. United States ने भारत के बारे में कुछ कहा, क्या कहा कि भाई इंडिया के अंदर रिलीजियस फ्रीडम यानी धार्मिक स्वतंत्रता जो है उसका स्तर लगातार गिरता जा रहा है। इंडिया ने लपेटकर अमेरिका वालों को ही धमका दिया कि नहीं, तुम्हारी जो ये चीजें हैं ये पूरी तरह से इल मोटिवेटेड हैं और बायस्ड हैं, यानी अंदर तुम्हारे मन में हमको लेकर के कुछ ना कुछ दुर्भावना है, इसलिए ये आपने बात कही है। और ये घटना उस समय हो रही है जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेक्स्ट मंथ जून के अंदर 22 जून को बाइडेन के चीफ गेस्ट होने वाले हैं, उस समय पर स्टेट गेस्ट होने वाले हैं, उस समय पर एक महीने पहले इस तरह अमेरिका की तरफ से रिपोर्ट आना कि इंडिया के अंदर धर्म खतरे में है या धार्मिक स्वतंत्रता खतरे में है, यह निश्चित ही एक बड़ा मुद्दा बनता है। ठीक है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने अमेरिका के द्वारा आई हुई रिपोर्ट के बारे में कहा कि यह मिस इंफॉर्मेशन है और फ्लॉड अंडरस्टैंडिंग है। इन्होंने कहा we are aware of release of US State Department 2022 report on international religious freedom. Regrettably, such reports continue to be based on misinformation and flawed understanding, motivated and biased commentary by some US officials. अब ये आपको पॉइंट पकड़ना है।
इसके अंदर कहा यह गया है कि भारत के बारे में गलत बोलने वाले या गलत बयानबाजी करने वाले कुछ अमेरिकी अधिकारी हैं जो कि only serves to undermine further the credibility of these reports, जिनकी वजह से ऐसी रिपोर्ट्स के ऊपर जो विश्वास करने की बात है वो कम हो जाती है। We value our partnership with the US and will continue to have frank exchange on issues of concern to US, concerns to us, we he added. मतलब समझना, इस पूरे बयान का अगर हम एक बार के अंदर कंक्लूजन निकालने का प्रयास करें तो कंक्लूजन कितना सा निकलता है, ध्यान से समझना। कंक्लूजन ये निकलता है कि कुछ अधिकारी अमेरिका के ऐसे हैं जिनका प्रयास है, क्या प्रयास है कि वो अमेरिका के साथ भारत के रिश्तों को खराब करना चाहते हैं, जो अलग उनके उद्देश्य हैं, जो इस तरह के रिपोर्ट बनाते हैं वो अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए इस हथकंडे का उपयोग करते हैं। क्या नाम से रिपोर्ट है? ये रिपोर्ट का नाम है, देखिए, we are aware of US State Department 2022 report on international religious freedom. 2022 की रिपोर्ट अब जाकर आई है। ये क्या है इसके बारे में मैं आपको बताऊं उससे पहले एक बार के लिए आप इसे देख लीजिए। भारत की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर का 16 तारीख को आया बयान, official spokesperson respond to media queries regarding US State Department 2022 report on international religious freedom. अच्छा, पहले तो यह समझिए 2023 मई में इसका रेस्पॉन्स आया है और यहां क्या लिखा हुआ है 2022। इसका मतलब समझ रहे हैं? इसका मतलब यह है 2022 के आंकड़ों से प्रभावित रिपोर्ट है जिसे जारी किया गया है अमेरिका के विभाग के द्वारा, अमेरिका के गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। अब आप पूछेंगे अमेरिका के गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया, इसका क्या अर्थ निकालें सर, इसके बारे में हमें बता दीजिए। तो मैं आपको यहां पर कुछ बेसिक जानकारी देता हूं। बेसिक जानकारी क्या है, इसे थोड़ा आसान भाषा में समझते हैं। देखो होता क्या है, अमेरिका को हम एक देश समझते हैं, लेकिन अमेरिका हमें अपनी एक कॉलोनी समझता है। अब आप बोलेंगे सर आपने कड़वा सच बोल दिया। कड़वा सच नहीं, पूरी दुनिया को यह बात अंदर से पता है, सब लोग अपने अपने लेवल पर सोचते हैं कि वो स्वतंत्र हैं। देखिए क्या था ना, यूनाइटेड नेशंस जब बना था उस समय तक यह डिसाइड नहीं था कि देश की स्वतंत्रता के मायने क्या होंगे। तब यह कहा गया कि कोई भी देश किसी और देश को उपनिवेश नहीं बनाएगा, सारी दुनिया के देशों को आजाद किया जाएगा और दुनिया भर के सारे देश, हमें लगता है हमारी जो आजादी है उसमें हमारे स्वतंत्रता संग्राम का बहुत बड़ा योगदान है, यह सच है, लेकिन इसमें कुछ तथ्य और भी जुड़ सकते हैं और वो ये है कि उस दौर में सारे देश ही आजाद किए जा रहे थे।
सारे देश आजाद किए जा रहे थे से मतलब है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जितने भी देश थे उनके ऊपर, जैसे आज फ्रांस, यूके, अमेरिका, जर्मनी, ये सब एक छोटे छोटे देश रह गए हैं। उससे पहले तक क्या हुआ करता था, कहते थे ना ब्रिटेन का सूरज कभी अस्त ही नहीं होता, यानी वहां से लेकर पूरब से लेकर पश्चिम तक ब्रिटेन फैला हुआ था। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब यह हुआ कि पहले जितने भी देशों पर ब्रिटेन का कब्जा था उन्हें संगठित रूप से एक साथ आजाद किया गया था, आजादी दे दी गई। लेकिन आजादी मिलते ही हमें तो अच्छा लगा कि हम आजाद हो गए, अमेरिका को लगा कि चलो दुनिया आजाद हो गई, लेकिन जिन देशों ने कभी राज किया था वो इतना जल्दी राज छोड़ देंगे क्या? जरा विचार करके देखो आप। नहीं छोड़ देंगे। नहीं छोड़ देंगे से मतलब जो पहले हमें अपनी कॉलोनी बनाकर रखते थे वो लोग हमें अपना उपनिवेश बना के रखते थे अपने लोगों के माध्यम से, वो चीजें वो नहीं छोड़ सकते थे। इसलिए एक नया टर्म आया, जब आप वर्ल्ड ज्योग्राफी, वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे तब आपको सुनने को मिलेगा, नव साम्राज्यवाद और नव उपनिवेशवाद, नियो कॉलोनिज्म। एक नया टर्म निकल कर आया, नियो इंपीरियलिज्म, यानी नव उपनिवेशवाद और नव साम्राज्यवाद। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह हुआ कि पहले तक जिस तरह हुआ करता था, क्या होता था पहले? पहले तक यह हुआ करता था कि भाई ब्रिटिशर्स की सेना इंडिया में रहेगी, यहां का राजपाट करेगी, ब्रिटिशर्स का ही बैठाया हुआ गवर्नर जनरल या वायसराय रहेगा जो इंडिया में राज करेगा। लेकिन अब बाद में बदलकर इसे क्या कर दिया गया, ऑफिशियली इसको डिफाइन नहीं किया गया भाई, जैसे कभी भी यह डिफाइन नहीं किया गया था कि कॉलोनी क्या है, ये तो हिस्टोरियंस ने किया। धीरे धीरे उन लोगों ने अपनी परिभाषाओं में खुद को यह समझा लिया कि आने वाले समय में जहां जहां हमारा राज होगा वो राज अब डायरेक्टली नहीं होकर इनडायरेक्टली होगा। कैसे? वहां की आर्थिक नीतियों पर, वहां के संविधान पर, वहां के डिसीजंस पर, जो सरकारें डिसीजंस लेंगी उन पर हमारा प्रभाव होगा। यानी अब आप विचार करके देखिए कितना इंटरेस्टिंग तरीके से इन लोगों ने हमारे साथ खेला किया। क्या किया आप जरा ऐसे सोचिए। देखिए, जब ब्रिटिशर्स हमारे यहां शासन करते थे, आज मतलब कंपैरिजन करके देखिएगा उपनिवेशवाद, और ये जो मैं बात आपको बता रहा हूं ना, ये बात आपको पता होनी चाहिए। क्यों पता होनी चाहिए? क्योंकि ये आप किसी भी डिबेट में बैठे, किसी भी परीक्षा में जाएं, किसी भी इंटरव्यू में बैठे, वहां ये समझ आपकी काम आती है। आप कुछ पढ़ेंगे उस समय भी आपके लिए काम आएगी। इधर देखिए उपनिवेशवाद, और एक दूसरा टर्म है नव उपनिवेशवाद, निवेशवाद, नियो कॉलोनिज्म कहते हैं इसको, ठीक है। दोनों में अंतर क्या है? उपनिवेश के अंदर जब इंडिया कॉलोनी था ब्रिटिशर्स की, तब हमारे साथ क्या होता था? ब्रिटिशर्स का बिठाया हुआ वायसराय इंडिया में हुआ करता था। वायसराय, वायसराय उल्टा लिख दिया मैंने, ठीक है, या गवर्नर जनरल हुआ करता था इंडिया में बैठा हुआ। ये क्या करते थे? इंडिया में अपनी फोर्स रखते थे, ठीक है साहब। फोर्स के साथ साथ इंडिया में अपने द्वारा अपनी सहूलियत के लिए चीजें बनाते थे, जैसे रेल बनाई, संसद भवन बनाया, या फिर जो भी आप आज भी चाहे टेलीग्राफ बनाया, डिपार्टमेंट PWD बनाया, या फिर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बनाया, जो भी चीजें आज आप इंडिया में देखते हैं आजादी के बाद, उनमें से शायद यह कहना अतिशयोक्ति होगा कि मेजॉरिटी 75% से ज्यादा चीजें ऐसी हैं जो अंग्रेजों के द्वारा अंग्रेजों के काल में बनाई गई थी। आप उठाकर चाहे कोई बिल्डिंग देख लीजिए, चाहे प्रशासन की व्यवस्था देख लीजिए, इवन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी अगर आप देखेंगे तो यह कॉन्स्टिट्यूशन भी हमारा 1935 का जो इंडिया मतलब एक्ट आया था अंग्रेजों द्वारा भारत के लिए, उसका बहुत बड़ा हिस्सा हमने एज it is copy कर लिया। तो अब उनको क्या होता था और हम लोगों ने क्या पढ़ा है आज तक? हमने पढ़ा यह है कि अंग्रेज भारत में आए थे राज करने के लिए, हमारा पैसा लूटा, हम पर अत्याचार किया और कर करके अपने साथ पैसे लेकर चले गए। हमारे साथ में हमको जो सबसे बड़ी चीज दिमाग में बैठी या बिठाई गई वो क्या थी कि हमारे साथ में शोषण हुआ। और शोषण कैसे हुआ? शोषण करने के लिए उन लोगों ने हमारे ऊपर जमींदारी प्रथा लागू करी, हमारे ऊपर टैक्सेशंस लगाए, हमसे पैसा वसूलते और पैसा वसूल करके वापस अपने घर लेकर चले जाते। एक बहुत अच्छी थ्योरी बनकर आई जिसे कि ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी कहा गया कि हमारा जो धन है उसे हमसे छीनकर दूसरी जगह ले जाया जा रहा है। आ गई इतनी बात समझ में? इतना सब कुछ याद रह जाएगा आप लोगों के? अच्छा, लेकिन अंग्रेजों का अपना दर्द था। अंग्रेज क्या कहते थे और आज भी कहते हैं जब डिबेट होती है तो, और उनका कहने का अर्थ यह होता है कि क्या हमारे आने के बाद टैक्सेशन आपके देश में से हट गया? क्या हमारे आने के बाद में जो आपके देश का भ्रष्टाचार था वो खत्म हो गया? हमारे आने के बाद में आपने कितना नया सिस्टम अपने यहां बना लिया? और रही बात टैक्सेशन की, जो हम लगाते थे उससे ज्यादा टैक्स तो आपकी सरकारें लगाती हैं। कौन सी चीज में जो आम जनता है उसे क्या मुनाफा हुआ? लेकिन अगर आप हमसे पूछो हमारा घाटा क्या हुआ, तो हमें तुम्हारे देश में इतना सब कुछ बनाना पड़ा तुम्हारे देश को गवर्न करने के लिए, क्योंकि उनकी नजर में जब वो लोग आए थे, और ये सच भी है, जब वो आए थे तब मुगल्स का शासन हुआ करता था। मुगल्स के शासन के दौरान बहुत सारे राजघराने अपने अपने अलग चल रहे थे, राजघराने राजस्थान के अलग चल रहे थे। उन्होंने तो भारत को यूनाइट करके आपको सौंपा, वो अपने पक्ष में इस तरह की बातें बोलते हैं। ये एक लंबा विषय है जिसमें अंग्रेजों का कहना है कि तुम्हारे यहां राज करने की कीमत चुकाई है हमने, जो तुम्हारे यहां बड़े बड़े रोड, सड़कें या फिर बिल्डिंग्स बनी देख रहे हो, रेल बना देख रहे हो, सिस्टम बने देख रहे हो, ये बंदरगाह बने देख रहे हो, व्यापार के मार्ग बने देख रहे हो, इवन तुम्हारी फोर्सेस बनी हुई देख रहे हो, फोर्सेस में बनी हुई रेजिमेंट देख रहे हो, वो सब हमारी दी हुई है। चलो ये बात उनकी हो गई, लेकिन उन्हें एक बात समझ में आई कि इसमें उनको खर्चा बहुत करना पड़ता है। खर्चा बहुत करना पड़ता है, इसे मतलब क्या हुआ, उन्हें इस देश में बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्टमेंट करना होता है। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो अमेरिका ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, ये थोड़ा सा कंसेप्ट थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन समझ लेना, इससे बहुत बड़ी समझ विकसित होगी, फिर हम आगे बढ़ेंगे फटाफट। अमेरिका ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान, अमेरिका पैसे वाला देश कैसे बना?
सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब ये लोग लड़ रहे थे ना, तो इनके पास पैसे की कमी हो गई। अमेरिका ने इन्हें लोन दिए, लोन के साथ साथ इन्हें वेपन्स दिए लड़ने के लिए, जैसे वो आज भी काम करता है वही सब काम उसने तब भी किए। उससे ये लोग उसके ऋणी हो गए। अमेरिका ने कहा कि देखो मैंने तुम्हें जो पैसा दिया है ना, अब ये पैसा तुमसे मैं वापस भी लूंगा, लेकिन अब तरीका तुम्हें मेरे अकॉर्डिंग करना पड़ेगा। बोले क्या करना पड़ेगा? बोले तुम लोगों को ना, ये जो तुम फर्जी काम करते थे, उस देश में जा रहे हो, बिल्डिंग्स बना रहे हो, सेनाएं बना रहे हो, फलाना कर रहे हो, बोले इसमें इतना पैसा खर्च क्यों करना, उनको उन्हीं के हाल पर छोड़ो, पहले उन्हें बड़ा मत बनाओ। तो बोले फिर, बोले उनको वैसा छोड़ करके रिवर्स काम करो, अपनी कंपनीज को वहां भेजो। बोले कंपनीज को भेजो, बोले उसकी चिंता छोड़ो, ये गरीब देश है, गरीबी से निपटने के लिए इन्हें हमारे साथ जुड़ना ही पड़ेगा, जुड़ना पड़ेगा, इनके यहां कंपनीज अपनी भेजो, खुद क्यों जाते हो खामखा। तो बोले क्या करें? बोले बड़ी बड़ी कंपनी भेजो। जैसे आपको मालूम होगा भारत आजादी के तुरंत बाद किसी कंपनी को नहीं आने दिया था। 1947 के बाद तो हम एकदम क्लोज इकोनॉमी बन गए थे, नॉर्थ कोरिया टाइप से। हमने कहा ना बाबा ना, ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी जो हमको लूट कर ले गए, लेकिन हमारी स्थिति खराब होने लग गई। हमारी अर्थव्यवस्था में जब तक विदेशी धन नहीं आएगा हमारी धन की वृद्धि कैसे होगी, हम तो वहीं ठप होने लगे। फिर धीरे धीरे हमें अपने यहां पर लाइसेंस राज लगा के इस धंधे को थोड़ा बड़ा करना पड़ा, बाहरी साधनों को आने पड़ा। 1991 में जाकर के हम लोगों ने परिपाटी अपनाई कि अरे भाई कोई बात नहीं, हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन अपनाते हैं। यह है क्या? यह अमेरिका का दिया हुआ टर्मिनोलॉजी है। लिबरलाइजेशन का अर्थ है अपने यहां के कानूनों को उदार बनाओ, उदारवाद कहते हैं इसको। प्राइवेटाइजेशन, सरकारी संस्थाओं को प्राइवेट करो। ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण, समझो कि पूरी दुनिया आपका घर है। इस तरह से 1991 में हमने मनमोहन सिंह जी के नेतृत्व में, जब वो वित्त मंत्री हुआ करते थे, नरसिंहा राव सरकार थी, तब जाकर हमने अपना लिया एलपीजी। धड़ाम भाई साहब इंडिया के अंदर बड़ी बड़ी कंपनियां आने लग गई। आपको मालूम होगा पहले कोका कोला थी लेकिन वो भाग गई थी। जब जनता पार्टी की सरकार आई थी तो उन्होंने कोका कोला को बंद करवा दिया तो भाग गई थी। 1991 में फिर से लौट कर वापस आई। दे धमाल भाई साहब बड़ी बड़ी कंपनियां आई, कोका कोला आ गई, चाहे डोमिनोज हो, मैकडी हो, और ये जितनी भी विदेशी कंपनियां आज आप देखते हो, गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो, एप्पल हो, जो भी चाहे डेल हो, एचपी हो, जिन भी कंपनियों को आप अपने आसपास आज देख रहे हैं, अपनी यूज में जिनको आप कर रहे हैं, उनमें अधिकांश कंपनियां अमेरिका की हैं या अमेरिका के जो सहयोगी देश हैं उनकी हैं। अमेरिका के सहयोगी देश चाहे फ्रांस है, चाहे ब्रिटेन है, या बोले इन लोगों को इनके हाल पर छोड़ो और इन्हें अपनी नए तरह से कॉलोनी बनाओ। और इन लोगों ने फिर क्या किया, इन्होंने हम लोगों को हमारा नया कॉलोनी बनाया, नव उपनिवेश बनाया। नव उपनिवेश का मतलब समझ रहे हैं, इन्होंने हमारे यहां सेना नहीं भेजी लेकिन कसर भी नहीं छोड़ी, हमारा सारा पैसा सुविधाओं के नाम पर ले जाते रहे। बोले ये तो बहुत अच्छा हो गया, कोई खर्चा नहीं करना, खर्चे के नाम पर इनको उलझने दो।
इन्हें लगने दो प्रोग्रेस हो रही है, करने दो ना, सारा पैसा अब अपने यहां लेकर आओ। यह था नियो कॉलोनिज्म। आज आप देखते हैं इंडिया में काम करने वाली, आप कोई भी 100 बड़ी कंपनियों के नाम लिख लेना जो आपके काम में आ रही है ना, चाहे आप अपना फोन उठाकर देख लें, आप अपना लैपटॉप उठाकर देख लें, पेन पेंसिल, ये जितने भी चीजें आसपास रखी हैं, रिमोट फिमोट, ये सब विदेशी हैं। इंडिया का कोई एक आध प्रोडक्ट आपको बाई चांस मिल जाएगा, जैसे इंटरनेट मिल गया आपको। इंडिया के प्रोडक्ट्स में जो भी सर्विसेज, खुद का ही मोबाइल देख लो, खुद के आसपास नजर डाल लो, ये पंखे, लाइट, ट्यूबलाइट जो भी आपके जल रही है, सब अधिकांश चीजें इनमें 90%, इवन सुबह पेस्ट करने, दंत मंजन से करने से लेकर के आप सोएंगे तब तक जलने वाले ऑल आउट तक, आप नोटिस करेंगे कि अधिकांश प्रोडक्ट विदेशी हैं। इसका मतलब सेवाएं उपयोग में लो, पैसा सीधा हमें दो। और इस प्रक्रिया को अमेरिका ने गवर्न बहुत अच्छे से किया और इसमें बहुत सारा फायदा था। आज आप सोचिए ना, जैसे आईटीसी का आप सुबह सुबह क्लोजअप, पेप्सोडेंट ये सब करते हैं, ये ब्रिटेन की कंपनी है, इनने का खर्चा क्यों करना, पैसा ऐसे कमाओ ना। आ गई बात समझ में? और हम लोगों को क्या बना दिया, लेबर। आज जब मैं विदेश यात्रा पर जब जाके आया, मेरा जो सबसे बड़ा माथा घूमा, मुझे आना था जिस दिन, उसको टिकट को कैंसिल करा के एक दिन पहले लौट कर आया। क्यों? दिमाग भन्ना गया भाई। हम लोग वहां पर नौकरी हैं, हम जितने भी लोग इंडिया से बाहर जा रहे हैं, कोई एंटरप्रेन्योर बनने नहीं जा रहा वहां पे। कहने में बहुत बुरा लगता है, लेकिन सुंदर पिचाई भी गूगल में जाके नौकरी बने हुए हैं, गूगल नहीं बनाया उन्होंने। कोई भी, चाहे सत्या नडेला उठा लो, चाहे सुंदर पिचाई उठा लो, सुनकर अच्छा लगता है, अरे भाई साहब गूगल का सबसे बड़ा अधिकारी हमारा आदमी है। अरे वो नौकर है वहां जाकर के यार, बड़ा नौकर है बस। जैसे होता है ना कलेक्टर एक बड़ा बाबू होता है, बाबू तो है ही वो, लेकिन वो बड़ा बाबू है। एग्जैक्टली ऐसे वो बड़े नौकर। इंडिया से केवल लेबर फोर्स गई, हमने कोई बड़ी कंपनी बनाई नहीं यार। अगर आप अपना इतिहास उठाकर देखोगे तो आप जिन टाटा, बिड़ला, अडानी लेकर के आप चल रहे हैं ना, ये दो चार लोग हैं जिनके नाम आपको याद हैं, लेकिन कर काम बाहर के ही लोग रहे। ऐसी स्थिति में जो ये हमारे अंदर जो नौकर बनने की फिलोसफी डाली, मैं जब जाकर के आया अभी गल्फ कंट्रीज जब गया था तब मैं बता रहा हूं, उस समय देखकर दिमाग बनना इस बात पर गया कि यार मतलब स्वीपर से लेकर के होटल के अंदर बैठा मैनेजर हो, चाहे कहीं रेस्टोरेंट चलाने वाला बैरा हो, सब इंडियन है। सारे काम जो उठाईगिरी के काम है वो सब इंडिया वाले कर रहे हैं। बोलो नहीं साहब वहां पर अमीर, वहां पर शाहरुख खान का भी तो मकान है। अब दो चार लोग हम जैसों को मोटिवेट करने के लिए वहां बिठा दिया उनने। हम लोग कुछ बना ही नहीं रहे ना, नौकरी कर रहे हैं। इस स्थिति में यह समझना होगा, और यह हमारी मानसिकता के साथ खेला खेला गया। यह प्रक्रिया थी नव उपनिवेशवाद। इसलिए अमेरिका पूरी दुनिया में अपने हिसाब से, आप सोचते रहिए कि आप आजाद हैं, अमेरिका सोचता है कि आप उसके ही हिस्से में एक राज्य हैं। इसलिए उसने पूरी दुनिया को ध्यान में रखकर अपने इंडिया में क्या होता है ना, इंडिया में, और ये जो मैं आपको फिलॉसफी या आइडियोलॉजी समझा रहा हूं, इसको समझने में बहुत दिक्कतें आती हैं लोगों को। दिक्कतें इसलिए आती हैं क्योंकि उनकी एकदम अंदर से ईगो हिल जाता है, और हम तो आजाद हैं, हम तो हिंदुस्तानी, हम तो ये हैं, हमारे ऊपर सबने अपना अपना काम किया हुआ है, हमको बस एहसास नहीं है, बस हम उस भ्रम में जी रहे हैं। जैसे हम भ्रम में जीते हैं कि सूरज धरती के चारों तरफ चक्कर काटता है, जबकि ये भ्रम है, असल में धरती सूरज के चारों तरफ चक्कर काट रही है, है ना।
एग्जैक्टली वैसे हमें लगता है कि हम आजाद हैं, हम लोगों को अभी भी इन्होंने अपनी कॉलोनी बनाया हुआ है। इसका सीधा सा उदाहरण ऐसे देखो, अपने देश में आप देखते हैं आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, इन सबको लेकर कमांड्स बनी हुई हैं, है ना। अमेरिका ने पूरी दुनिया के अंदर अपनी कमांड्स बनाई हुई हैं। एशिया पैसिफिक कमांड उसकी अलग है। एशिया पैसिफिक कमांड में अमेरिका की सेना अलग से नियुक्त है। बोले देश में मत रहो, समुद्र में रह लो। एग्जैक्टली ऐसे ही उन्होंने पूरी दुनिया को अपनी अपनी कॉलोनीज में बांटा हुआ है। अब जैसे इंडिया अपने यहां पर संविधान के माध्यम से बात करता है कि हमारे यहां पर फ्रीडम होगा, रिलीजियस फ्रीडम होगा, अमेरिका ऐसे चर्चा नहीं करता है। अमेरिका कहता है पूरी दुनिया को बताओ कितने देश हैं, बोले 193, बोले ठीक है चलो बताओ किसमें क्या चल रहा है, हाल बताओ। उसने अपने यहां पर कमेटी बना रखी है। आपको लगता है कि आप अपने आप में आजाद हैं, उसने आपका पहले से ठीकरा ले रखा है, वो अपने ऊपर कैलकुलेशन लगाता है। हाँ भाई इंडिया का क्या हाल है सर, वहां पे सर मामला थोड़ा ठीक नहीं है। आप कहेंगे हमने थोड़ी बताया, कोई बात नहीं, नहीं बताया तो क्या, उनकी अपनी कमेटी है, वो प्रॉपर आपका एनालिसिस करती है, अपनी एनालिसिस करके फिर अमेरिका को बताती है। मतलब समझना, जिस चीज के बारे में आज चर्चा हो रही है ना, अब उसके ऊपर आ जाते हैं सीधे। यहां पर ये जो आप यूएस स्टेट डिपार्टमेंट सुन रहे हैं ना, असल में यूएस स्टेट डिपार्टमेंट को जो सूचना देने वाली संस्था है वो यूएससीआईआरएफ है, जिसका नाम है commission on international religious freedom. मतलब अमेरिका ने अपने गृह मंत्रालय को रिपोर्ट देने के लिए, जैसे इंडिया में होता है ना कमेटी बनाई जाती है, ऐसे उन्होंने अंतरराष्ट्रीय स्तर पर कमेटी बना रखी है, US commission on international religious freedom, US commission, जिसे आप USCIRF कह रहे हैं। इसको एक इंडिपेंडेंट बाई पार्टीशन का मतलब होता है दोनों पार्टियां इसमें शामिल हैं, डेमोक्रेट्स भी हैं तो और रिपब्लिकन्स भी हैं। Federal government commission dedicated to defending the universal right of freedom of religion belief abroad, दुनिया भर के अंदर लोगों का धर्म के प्रति क्या विश्वास है उसको जज करने के लिए उन्होंने एक समिति बना रखी है। यह समिति प्रॉपर तरीके से दुनिया भर में धार्मिक स्वतंत्रता का एनालिसिस करती है, धार्मिक स्वतंत्रता का एनालिसिस करती है और it is an advisory body to the US Congress. यानी कांग्रेस का मतलब पार्टी नहीं है, वहां की संसद को यूएस कांग्रेस कहा जाता है, उसको यह जाकर सलाह देती है। Report provide recommendations to enhance the US government promotion of freedom of religious और बिलीफ अब्रॉड। मतलब ये अपने द्वारा ऐसी रिकमेंडेशंस देती है यूएस की सरकार को कि दुनिया के अंदर धर्म का क्या हाल चल रहा है। सोचो, अपने बारे में नहीं चर्चा कर रहे हैं ये लोग, ये क्या कह रहे हैं, अपने से पीछे वाले, पीछे वाले बोले तो दुनिया भर के जो देश हैं उनके बारे में। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। इसको यूएस सरकार के द्वारा 1998 में स्थापित किया गया था एक एक्ट पारित करके। इसका मतलब यह हुआ कि आप इससे सोचकर देखिएगा कि हम लोग इसको भले ही ना मानते हो, अमेरिका ने पूरे दुनिया के अंदर अमेरिका ने पूरे दुनिया के अंदर अपना सिक्का चलाने के लिए अपनी समिति बनाई हुई है। समझ में आ रहा है? वही एनालाइज करती है। यही वो कमेटी है जो कि दुनिया को देशों में बांट देती, दुनिया के देशों को भागों में बांटती है। कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, अर्थात यह समिति है जो कहती है यूएस के गृह मंत्रालय से कि सर देखो दुनिया के देशों को दो भागों में बांटा जा सकता है, या तो उनके साथ में कोई दिक्कत नहीं होगी और अगर है तो उन्हें दो लिस्टों में डाल दो, कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न और स्पेशल वॉच लिस्ट। इनमें देशों को डालो क्योंकि इनके अंदर कई जगह तो ऐसा लगता है सर कि यहां पर कुछ संकट चल रहा है, किसी देश में चल रहा है, किसी में नहीं चल रहा है। इस आधार पर कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न को इंडिया को डाला हुआ था, जिसका अर्थ है कि इंडिया के अंदर हिंदू मेजोरिटी स्टेट होने के कारण religious freedom में बड़ी दिक्कत आ रही है। यह कमेटी अपनी रिकमेंडेशन देती है, उस आधार पर वहां का गृह मंत्रालय दुनिया भर की रिपोर्ट जारी करता है। अब आ गई बात समझ में। ऐसी ही रिपोर्ट मंडे को जब जारी हुई तो सुनिए, समिति ने बनाई रिपोर्ट साल भर में, लास्ट ईयर इसने बनाकर किसको दे दी? वहां की सरकार को दे दी। सरकार ने अपनी रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट जारी करने के बाद वहां के प्रवक्ता निकल कर गए। नाम क्या है? रशद हुसैन। ये एम्बेसडर हैं at large office of international religious freedom के, यानी कि उस संस्था के ये प्रधान है। नाम क्या है? रशद हुसैन। अब ये क्या कहते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में? Far too many government including Russia, India, China, Saudi Arab continue to freely target faith community member with their borders. इन्हें चार देश नजर आए। कौन कौन से नजर आए? Russia, China, India, Saudi Arab. बोले इनके अंदर जो कम्युनिटीज हैं रिलीजियसली उन्हें टारगेट किया जा रहा है। ठीक है। अच्छा, इसी वजह से, इनकी वजह से भारत ने अपनी तरफ से बयान में क्या कहा है कि भाई वहां के कुछ अधिकारी ऐसे हैं जो अपने लिए, अपने स्वार्थ के ध्यान को रखने के लिए नाम भारत का बदनाम कर रहे हैं। ठीक है ना। तो यहां पर आप देखिएगा ये सारी बातें यहां से निकल कर आई, उनसे सवाल पूछा गया था तो इन्होंने इस प्रकार से सारे जवाब दिए। इससे कोई आपका मतलब नहीं होना चाहिए, इसका कोई भी मतलब किसने क्या कहा आपको नहीं होना चाहिए। ठीक है, इन सारी बातों को छोड़ दीजिए फिलहाल के लिए। यह चीज सुर्खी इंडिया में इसलिए बन गई क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले महीने वहां जा रहे हैं, उस बीच में अमेरिका द्वारा ऐसी रिपोर्ट का आना यह भारत के लिए थोड़ा सा रिश्तों में खटास पड़ने जैसा है, लेकिन इंडिया को आदत है इसकी। बोले कैसे? देखो, इसकी इस आदत इसलिए है क्योंकि इंडिया के लिए इन लोगों की रिपोर्ट्स पहले भी आती रही हैं। आप इधर देख लीजिए, कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में इन्होंने हमें लास्ट ईयर डाल दिया था। This is third consecutive year. ये कौन डालता है? यही USCIFR है, यानी USCIRF जो है ये पहले हमको डालता है कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में, फिर अगले साल आकर के सरकार वहां की डिसीजन देती है। फर्क क्या पड़ता है इससे? फर्क ये पड़ता है कई बार जब किसी देश पर सैंक्शन लगाने होते हैं ना, तो इस रिपोर्ट का महत्व लिया जाता है। जैसे एक सरकारी नौकरियों में होता है कि अगर आपके खिलाफ कोई एक्शन लेना है तो आपके खिलाफ कागज पत्र सरकार के पास होने चाहिए कि सर देखो इसने ये गलती की थी, सर इसने देखो पहले ये गलती की थी। ऐसे अमेरिका दुनिया के देशों पर प्रतिबंध लगाने के लिए इन रिपोर्ट्स को अपने पास बचा करके रखता है और बचा करके रखे हुए रिपोर्ट्स के आधार पर दुनिया में फिर अपना सैंक्शन खेलता है। हमको ये 3 साल से ये संस्था लगातार कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में डाल रही है। आप इधर देख सकते हैं ये 2022 का है। यूएस स्टेट डिपार्टमेंट ने 2022 में भी 2021 के आधार पर रिपोर्ट निकाली थी, तब भी ये व्यक्ति हमारे इनके देश के विदेश मंत्री हुआ करते थे। अभी भी इन्हीं के द्वारा निकाली गई है। तो मतलब सेम चीज है, आप देख लीजिए, ये देख लीजिएगा, है ना। 2023 में आ गई, 2023 से पहले 2022 में हमारे ऊपर ऐसी रिपोर्ट आ गई। मतलब आप ऐसे समझिए, ये USCIRF नामक जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, ये एक साल में अपना अध्ययन करती है, अगले साल इनकी सरकार रिपोर्ट निकालती है। तो अब 2022 का अध्ययन करके 2023 में आया है, 2021 का अध्ययन करके 2022 में रिपोर्ट आई थी, ये रही। 2021 के आधार पर डेटा बना था, 2022 में ये सुर्खी आई थी। क्लियर है? देख लीजिए आप इधर की तरफ 2022 में। और भारत हर बार इनका खंडन करता है कि तुम लोग फर्जी हो, तुम लोग बायस्ड हो। तो हमारी अभी आदत होगी, मैंने इसीलिए तो कहा ना कि इनकी चीजों को ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। जैसे फिर 2020 में देख लो, इस संस्था ने अपनी रिपोर्ट निकाली थी, उसके ऊपर फिर इंडिया ने इनको धमका दिया था तुम फर्जी हो। ये चीज है। बात करें इंडिया के अंदर की, तो इंडिया में रिलीजियस फ्रीडम को लेकर के आर्टिकल 25, 26, 27, 28, 29 दिए हुए हैं, जो कि फंडामेंटल राइट है, और फंडामेंटल राइट are मतलब very much protected by the Supreme Court of India. इसलिए हम लोगों को इस बारे में ज्यादा टेंशन करने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। बताइए यहां तक किसी भी व्यक्ति को किसी प्रकार की परेशानी अगर हो तो यह बता दीजिए। एक बालक लिख रहे हैं, सर RAS का फाउंडेशन कोर्स कितने ड्यूरेशन का होगा? सारी बातें बताएंगे, उससे पहले यहां तक सभी को समझ में आ गया? अगर आ गया तो आपसे इतनी सी गुजारिश कर सकते हैं कि वीडियो के नीचे राइट हैंड कॉर्नर पर सब्सक्राइब का बटन है, वो दबा दो। अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो, ये काम आपसे रिक्वेस्ट किए जा सकते हैं, प्लीज कर दीजिए, है ना। चलिए इसके साथ साथ कुछ सवाल आपके लेंगे, लेकिन उससे पहले एक जरूरी जानकारी प्राप्त कर लीजिए। जैसा कि हम सबने आपसे कहा है, ऑलरेडी मैंने कई बार आपसे कह दिया है, और वो ये कि हमारे Apni Pathshala प्लेटफॉर्म पर जो हमारा एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जल्दी ही वहां पर मैं आप लोगों के लिए राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित कराने वाली जो राजस्थान प्रशासनिक सेवाएं हैं, जिसके माध्यम से आप SDM, DSP, BDOs या अकाउंट्स ऑफिसर्स बनते हैं, उन परीक्षाओं की तैयारी कराने का कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं। टीम इन बिल्डिंग है, कंटेंट टीम ऑलरेडी काम कर रही है, हैंड रिटन नोट्स आपके लिए तैयार किए जा रहे हैं, टेस्ट पेपर प्रॉपर तरीके से बनवाए जा रहे हैं, यानी ऑलरेडी बैकग्राउंड में प्रिपरेशन चल रही है। यदि आप में से कोई भी इच्छुक विद्यार्थी हो जो उस प्रक्रिया में हमारे साथ जुड़कर काम करना चाहता है या पढ़ना चाहता है, काम तो हमारी टीम कर रही है, जो हमसे जुड़कर पढ़ना चाहता है, तो वो अपना इंटरेस्ट फॉर्म हम लिंक कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, वहां पर वो अपना फॉर्म फिलअप कर दे कि हाँ सर मैं इंटरेस्टेड हूं पढ़ाई के लिए, ताकि हमारा जैसे ही सिस्टम चालू होता है हम आपको अपडेट कर देंगे। कोशिश यही है कि इसी महीने के अंदर आपका पूरा क्लास का शेड्यूल आदि सारी चीजें आपको जारी करके दे दी जाएं, ठीक है ना। हाँ जी।
उत्तम के बनर्जी 1100 रुपए हमारे पास भेजे हैं, लेकिन कुछ कमेंट नहीं लिखे हैं। बनर्जी बहुत बहुत धन्यवाद साहब आपको, लेकिन ये आपने सुपर thanks में धन भेजा, उसके एवज में कुछ सवाल भी आप पूछ लेते कमेंट बॉक्स में तो हमारे लिए अच्छा होता, ताकि हम आपके कमेंट्स को देख पाते, है ना। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। सुपर thanks के थ्रू हमारे पास सेशन में माध्यम से बहुत सारे साथी हमारे ऐसे हैं जो हमें रोजाना कुछ ना कुछ धन भेजते हैं, उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका यही सहयोग हमारे लिए मोटिवेशन का कारण बनता है और हम आगे बढ़ करके काम करने निकल पड़ते हैं। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, गूगल प्ले स्टोर पर हमारा अपना एप्लीकेशन Apni Pathshala उपलब्ध है, साथ में एप्पल स्टोर पर भी उपलब्ध है। इस पर हम RAS से संबंधित क्लासेस लेकर आने वाले हैं। यदि आपको लगता है कि आप इसमें जुड़ना चाहते हैं, कौन कौन परीक्षा दे सकता है, क्या कर सकता है, ये सारे सेशंस मैं लेकर आऊंगा। क्या अदर स्टेट के बच्चे दे सकते हैं, एज क्राइटेरिया क्या है, पेपर में पूछा क्या जाता है, कितना पढ़ना होता है, कितना दिन का सिलेबस होता है, सिलेबस क्या होता है, परीक्षाएं कब होती हैं, पद कौन से मिलते हैं, ये सारी चीजें मैं आपको अपने इसी चैनल पर शीघ्र ही देने जा रहा हूं। तब तक के लिए आप अपना एक फॉर्म फिल कर दें, हम आज कमेंट बॉक्स में उसे पिन कर देंगे, उसमें आप अपना इंटरेस्ट जाहिर कर दें कि हाँ सर मैं इंटरेस्टेड हूं, ताकि भविष्य में जब भी वो कार्यक्रम शुरू हो आपको अवेयर कराया जा सके। ठीक है, चलिए बाकी एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर लीजिए। हमने पेड कोर्सेज यहां पर उपलब्ध नहीं करा रखे हैं, आपको पीडीएफ जो है पेड कोर्स का हमने 7 दिन ही ओपन किया था, 7 दिन। ऐसे ही जब आरएएस का कोर्स हमारा आएगा वो भी 7 दिन ही एडमिशन ओपन होंगे। हमने वो सिस्टम बंद कर दिया, अब रोज रोज बेचने का सिस्टम बंद, एक ही दिन एडमिशन खत्म होते हैं। मंडे को एडमिशन क्लोज कर दिए थे तो मंडे के बाद अब एडमिशन नहीं है, अब नेक्स्ट मंथ जब नया बैच आएगा उसमें आप सोचिएगा, है ना। इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है।